Friends, smart education academy की Ethics की सीरीज में आप सभी का स्वागत है। देखिए, पिछले दो वीडियोस में हम लोगों ने देखा एक तो कि Ethics की परिभाषा क्या होती है, इसके साथ ही हम लोगों ने समझा जो Ethics सब्जेक्ट है इसकी ब्रांचेस कौन कौन सी हैं, और फिर उसमें हम लोगों ने BioEthics वगैरह की बात की। इसके साथ ही हम लोगों ने Ethical standards की भी बात की कल के वीडियो में। अब देखिए, आज के वीडियो में हम लोग दो टॉपिक्स को डिस्कस करने जा रहे हैं। तो इसमें से अपना पहला टॉपिक है कॉन्सिक्वेंस ऑफ Ethics. ये देखिए, कॉन्सिक्वेंस ऑफ Ethics क्या है। जैसे कि आप अपने जीवन में जो कुछ भी करते हैं, यानी कि आप जिस तरह का भोजन लेते हैं उसके परिणाम आपके शरीर के ऊपर दिखाई देते हैं, जिस तरह के आप विचार करते हैं उसके परिणाम आपके मस्तिष्क के ऊपर दिखाई देते हैं। ठीक उसी तरह से आपके जीवन में अगर आपके विचार एथिकल है, अगर आपके जो कर्म है यानी कि आपके जो एक्शन है अगर वो एथिकल है, तो उसके क्या परिणाम आपके जीवन के ऊपर दिखाई देते हैं, इस चीज को थोड़ा सा समझते हैं। देखिए, इसको हम लोग तीन लेवल्स पे समझेंगे। यानी कि अगर आप अपने व्यक्तिगत जीवन में एथिकल हैं, अगर आप अपने व्यक्तिगत जीवन में नैतिक व्यक्ति हैं, तो उसके परिणाम आपके जीवन पे किस तरह से दिखते हैं। एक ऑर्गेनाइजेशन यानी अगर एक संगठन नैतिक है तो उसके जो ये नैतिकता के परिणाम है वो किस तरह से दिखाई देते हैं, और अगर एक समाज नैतिक है तो इसके परिणाम समाज के ऊपर किस तरह से दिखाई देते हैं। पहले बात करते हैं आपके व्यक्तिगत जीवन की। अब देखिए, अगर आप अपने व्यक्तिगत जीवन में बहुत ज्यादा एथिकल है, बहुत ज्यादा नैतिक है, तो आपकी जो क्रेडिबिलिटी है, आपकी जो कह लीजिए विश्वसनीयता है, वो बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। देखिए, इसका एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है हमारे महाभारत से। महाभारत के समय में देखिए क्या होता है, जो द्रोणाचार्य का पुत्र है अश्वत्थामा, सभी कह रहे होते हैं कि अश्वत्थामा मारा गया, लेकिन जो द्रोणाचार्य है उनको इस चीज का बिल्कुल भी भरोसा नहीं होता है कि अश्वत्थामा को कोई मार सकता है। लेकिन जब युधिष्ठिर कह देते हैं कि हाँ अश्वत्थामा मारा गया, तो द्रोणाचार्य को तुरंत भरोसा हो जाता है। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि जो युधिष्ठिर की क्रेडिबिलिटी थी वो बहुत ज्यादा थी। और ये इनकी क्रेडिबिलिटी या विश्वसनीयता बहुत ज्यादा क्यों थी? क्योंकि अपने पूरे जीवन में जो युधिष्ठिर है वो बहुत ज्यादा एथिकल रहे थे। अब ये जो इंडिविजुअल लेवल की क्रेडिबिलिटी है, इसको आप महात्मा गांधी के ऊपर लागू कर सकते हैं, इसको आप एपीजे अब्दुल कलाम के ऊपर लागू कर सकते हैं, नेल्सन मंडेला के ऊपर लागू कर सकते हैं। तो किसी भी महान व्यक्तित्व के ऊपर आप ये क्रेडिबिलिटी की बात को लागू कर सकते हैं। इसके बाद दूसरी चीज आती है कॉन्फिडेंस। अब मान लीजिए आप एक लोक सेवक हैं और कोई आपका सीनियर अधिकारी है या कोई मंत्रीगण है जो आपके ऊपर दबाव डाल रहा है कि आप कोई भ्रष्ट गतिविधि करें जिससे कि उस व्यक्ति को लाभ हो सके। अब देखिए, अगर आप ना कहते हैं तो जाहिर सी बात है वो किसी ना किसी तरह से आपका नुकसान करने की कोशिश करेंगे, यानी कि आपके ऊपर कुछ चार्जेस डाल दिए जाएं, किसी तरह से आपको किसी इंक्वायरी में फंसा दिया जाए। तो अगर आप एक नैतिक व्यक्ति रहे हैं, अगर आपका पूरा का पूरा करियर नैतिकता से भरा हुआ रहा है, तो आपको कोई भी डर नहीं होगा, आप पूरे कॉन्फिडेंस के साथ खड़े रहेंगे। और इसका कारण क्या है कि आपकी जो क्रेडिबिलिटी है, आपकी जो विश्वसनीयता है, वो भी एक तो बहुत ज्यादा होगा, बहुत ज्यादा होगी।
इसके साथ ही आपको ये भी भरोसा होगा कि आप किसी भी तरह से फंसाए नहीं जा सकते हैं, क्योंकि अपने पूरे कैरियर में आपने कोई भी गलत काम नहीं किया है। तीसरी चीज आती है सोशल कैपिटल। देखिए सोशल कैपिटल मतलब क्या है कि एक तरह से आप सामाजिक पूंजी के रूप में हो जाएंगे। जैसे कि यहाँ पर एक बहुत अच्छा एग्जांपल है ई श्रीधरन का। ई श्रीधरन को भारत में मेट्रो मैन के नाम से जाना जाता है और भारत में जितनी भी सफल परियोजनाएं हैं मेट्रो की, उन सबसे ई श्रीधरन जी जुड़े हुए हैं। तो देखिए ई श्रीधरन जिस परियोजना के प्रमुख होते हैं उसको फंड बहुत आसानी से मिल जाता है, यानी कि लोन लेना है, कहीं से बॉन्ड वगैरह जारी करके पैसे की उगाही करना है, धन की उगाही करना है, तो ये सब बहुत आसानी से हो जाता है, क्योंकि ई श्रीधरन जो है इनका सोशल कैपिटल बहुत ज्यादा है, यानी इनकी सामाजिक पूंजी बहुत ज्यादा है और इनकी क्रेडिबिलिटी वगैरह भी बहुत ज्यादा है। तो ये इंडिविजुअल लेवल पे फायदे हो गए, यानी कि अगर अपने आप निजी जीवन में नैतिक हैं तो इसके क्या परिणाम आपको देखने को मिलते हैं। इसके बाद देखिए आता है ऑर्गेनाइजेशनल लेवल। ऑर्गेनाइजेशनल लेवल मतलब एक संगठन, अगर एक संगठन बहुत ज्यादा नैतिकता के साथ काम करता है तो इसके क्या परिणाम होते हैं। देखिए एक तो आपकी ब्रांड की इक्विटी बन जाती है। ब्रांड इक्विटी से क्या मतलब होता है, जैसे कि कुछ कंपनीज होती हैं जिनके प्रोडक्ट खरीदते समय आपको बिल्कुल भी डर नहीं लगता है, क्योंकि आपको पता है ये कंपनी अपने कस्टमर को कभी भी धोखा नहीं देती है। इसी तरह से सरकारी जीवन में भी ये चीजें होती हैं, जैसे यूपीएससी है। यूपीएससी ने लंबे समय से अपनी क्रेडिबिलिटी को बनाया हुआ है, विश्वसनीयता को बनाया हुआ है, यानी कि जो यूपीएससी है इसकी बहुत ज्यादा ब्रांड इक्विटी है। इसी की तरह इलेक्शन कमीशन, इलेक्शन कमीशन के ऊपर बहुत ज्यादा भरोसा किया जाता है, क्योंकि इसने हमारी डेमोक्रेसी को लंबे समय से जीवित रखा हुआ है और न केवल जीवित रखा है बल्कि हमारी डेमोक्रेसी लगातार संवर्धित हो रही है, यानी कि लगातार हमारी डेमोक्रेसी डेवलप हो रही है। तो ऐसे में जो इलेक्शन कमीशन है, जो यूपीएससी है, इस तरह की जो संस्था है, इनकी जो ब्रांड इक्विटी है वो बहुत ज्यादा है, यानी कि इनका नाम ही काफी है। इसके बाद देखिए आता है एम्प्लॉय एम्प्लॉयर रिलेशनशिप। इसमें देखिए मैंने एक बुक में एक छोटी सी कहानी पढ़ी थी, वो मैं आपको बताता हूँ, आप तुरंत समझ जाएंगे। देखिए होता क्या है कि एक बड़ी सी कंपनी है जिसमें काम चल रहा है और जो ऑफिसर है या कह लीजिए जो सीनियर अधिकारी है वो अपने केबिन में बैठे हैं। अचानक से सीनियर जो अधिकारी है उनको कुछ आवाजें सुनाई देती हैं, तो वो निकल के बाहर जाते हैं, देखते हैं कि जो एक कर्मचारी है वो ड्रिंक करके आ गया है, शराब पीकर आ गया है और उसकी वजह से जो पूरी फैक्ट्री है उसमें हंगामा मचा हुआ है। तो ऐसे में अब देखिए जाहिर सी बात है अधिकारी को गुस्सा आना चाहिए, हो सकता है कि उस कर्मचारी को काम से भी निकाल दिया जाए, लेकिन वो अधिकारी ऐसा नहीं करते हैं, वो इसका ठीक विपरीत करते हैं, उस व्यक्ति को अपने साथ लेते हैं, अपनी गाड़ी में बैठाते हैं और उसके घर तक छोड़ के आते हैं। उसके साथ ही जो उसकी वाइफ है उससे ये भी कह देते हैं कि देखिए आप इनको कल काम पे भेज दीजिएगा, यानी कि वो ये भी इंडिकेशन कर देते हैं कि ये जो व्यक्ति है जो शराब पी के आ गया है, इसको काम से नहीं निकाला जा रहा है। तो ऐसे में क्या होता है, एक तो जो कर्मचारी है जिसने इस तरह से गलत काम किया था, जो ड्रिंक करके आ गया था, वो दोबारा ऐसा कभी नहीं करता है। लेकिन इसके साथ ही एक बड़ी घटना और होती है कि कुछ समय बाद जो वही फैक्ट्री है वहां पर एक हड़ताल हो जाती है और ऐसे में जो बाहर के लोग हैं वो थोड़ी सी कोशिश कर रहे होते हैं कि जो फैक्ट्री के आंतरिक मामले हैं उसमें दखलंदाजी की जाए। लेकिन इसी समय पे, ठीक इसी समय पे वही एम्प्लॉय सामने आ जाता है जिसकी इन्होंने जॉब की रक्षा की थी, जिसको जॉब से नहीं निकाला था, वही एम्प्लॉय सामने आ जाता है और वो साथ के जो कर्मचारी हैं उनको समझाता है कि देखिए ये जो हमारे सीनियर अधिकारी हैं इन्होंने हमेशा हम लोगों को सपोर्ट किया है, तो जब आज ऐसी बात आई है तो हम लोगों को अपने बीच में किसी दूसरे व्यक्ति को नहीं लाना चाहिए। जो हमारे आपसी झगड़े हैं इनको हमें आपस में ही मिलजुल कर इनका समाधान करना चाहिए। तो यानी कि जो एम्प्लॉय एम्प्लॉयर रिलेशनशिप है ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है। और अगर आपके यहाँ ये एथिकल वैल्यूज हैं, अगर आपका संगठन बहुत ज्यादा नैतिक है, जैसा कि मैंने अभी आपको एग्जाम्पल में बताया, तो आपका संगठन बहुत ज्यादा इफिशियंसी के साथ बहुत अच्छी तरीके से काम कर पाएगा। अगर स्टीव जॉब्स की बात करें तो देखिए स्टीव जॉब्स ब्रिलियंट व्यक्ति थे, इसमें कोई संदेह नहीं है, लेकिन जो उनके साथ के कर्मचारी थे उनके साथ स्टीव जॉब्स का बर्ताव अच्छा नहीं रहा और इसकी वजह से प्रॉब्लम क्या आई कि जो एक टाइम ऐसा आया कि स्टीव जॉब्स को सभी से पर्सनली माफी मांगना पड़ी, उसके बाद वो दोबारा ऑर्गेनाइजेशन को बना पाए, जबकि उनकी जो एप्पल कंपनी थी उससे उन्हें बाहर कर दिया गया था। इसके बाद देखिए एक बात और आती है स्टेक होल्डर रिलेशनशिप, यानी कि जब आप एक कंपनी या किसी भी संगठन, चाहे सरकारी हो चाहे प्राइवेट हो, जब आप किसी भी संगठन में काम कर रहे होते हैं तो आपके साथ आप अकेले नहीं होते हैं, बहुत सारे लोग जुड़े होते हैं। जैसे अमूल का एक एग्जाम्पल लें तो वो फार्मर्स जो अमूल तक दूध की सप्लाई करते हैं, फिर जो यहाँ पर काम करने वाले लोग हैं, फिर वो लोग जो ये पैकेट के दूध को दुकानों तक पहुंचाते हैं, फिर वो दुकानदार जो इस पैकेट के दूध की सेलिंग करते हैं, तो ये सभी अमूल के साथ जुड़े हुए हैं। तो ऐसे में अगर एक नैतिक संगठन है तो वो हमेशा ध्यान रखेगा कि उसके साथ जुड़े हुए जो कोई भी लोग हैं किसी का भी नुकसान ना हो। इसके बाद देखिए थर्ड आता है सोसाइटी का लेवल, यानी कि समाज का स्तर। तो समाज अगर देखिए नैतिक है तो क्या होगा, एक तो ग्रीड नहीं होगी, यानी कि समाज में लालच नहीं होगा। लालच किस तरह से नहीं होगा, देखिए हमारे प्रधानमंत्री ने कहा कि जिन लोगों को सच में सब्सिडी की जरूरत नहीं है, अगर बहुत अच्छा होगा अगर वो अपने आप से सब्सिडी को छोड़ दें। तो बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने एलपीजी सब्सिडी को छोड़ दिया, कुछ लोगों ने रेलवे की सब्सिडी को लेना छोड़ दिया। तो ये क्या दिखा रहा है कि अगर हमारे समाज में नैतिकता है तो जो ग्रीड है, जो लालच है, वो कम होगा। वहीं पे अगर ये समाज ज्यादा लालची है तो क्या होगा कि लोग, जैसे कि आपने देखा है कि बहुत सारे लोग हैं जो गलत तरीके से राशन कार्ड का प्रयोग करते हैं उनको उस राशन की जरूरत नहीं है, फिर भी वो इस तरह की जो सरकारी योजनाएं हैं उनका लाभ उठाते हैं। तो जहां पर समाज में नैतिकता अधिक होगी वहां पर आपको दिखाई देगा कि लोग सरकार की सहायता करेंगे, बहुत जल्दी जो ग्रीड है, आप कह सकते हैं जो लालच है, वो कम होगा। इसके बाद देखिए आता है लेस टेंशन मोर पीसफुल। इसमें देखिए कुछ भी बताने की बात नहीं है, जाहिर सी बात है एक समाज जो नैतिक होगा वहां पे जो आपस में जो द्वंद्व होते हैं, जो एक कॉन्फ्लिक्ट होता है वो कम होगा और आपस में लोग मिलजुल कर रह रहे होंगे। अब अगर हम लोग फ्रेंच रेवोल्यूशन की बात करें, फ्रेंच रेवोल्यूशन क्यों हुई? क्योंकि जितना भी संसाधन था सबके ऊपर एक छोटे से वर्ग ने अपना अधिकार कर लिया और एक बड़ा वर्ग ऐसा था जो वंचित हो गया, जिसके पास कोई भी संसाधन नहीं है। तो इसी की वजह से फ्रेंच रेवोल्यूशन हुई, यानी कि क्योंकि वहां के समाज में नैतिकता नहीं थी, लोग जो संसाधन है उनके बंटवारे को लेकर के न्यायशीलता नहीं अपना रहे थे, तो ऐसे में फ्रेंच रेवोल्यूशन हो गई। यही चीज आप सीरिया है, यमन है, इन जगहों पर भी आज देख रहे हैं। इसके बाद तीसरी चीज आती है इक्वलिटी और जस्टिस। तो देखिए ये भी एक सिंपल सी बात है, जहां पर समाज में नैतिकता होगी वहां पर एक समानता होगी, न्याय होगा, यानी कि लोगों के पास उनके अधिकार होंगे, लोगों को आजादी होगी और एक ऐसा सिस्टम होगा जहां पर अगर लोगों के अधिकारों का हनन हुआ है, अगर लोगों की स्वतंत्रता का हनन हुआ है तो उनको न्याय मिल सके, यानी कि जस्टिस मिल सके। तो ये आपका सोसाइटी के लेवल पे Ethics के कॉन्सिक्वेंसेज हो गए। अब देखिए हम लोग समझेंगे ethics in public life, यानी कि देखिए आप जब सिविल सर्विसेज के थ्रू कहीं पे पहुंचते हैं किसी पद पे, या फिर अभी भी अगर आप अपने जीवन में हैं तो आपकी एक पब्लिक लाइफ भी है, यानी केवल आप एक निजी जीवन नहीं जीते हैं, आप एक सार्वजनिक जीवन भी जीते हैं। जैसे कि एक सेलिब्रिटी है, तो सेलिब्रिटी के रूप में जो सचिन तेंदुलकर है, इनकी क्रेडिबिलिटी बहुत ज्यादा है। क्यों क्रेडिबिलिटी बहुत ज्यादा है? कभी भी इन्होंने जो अल्कोहल है इसका एडवर्टाइज नहीं किया, इस तरह की जो भी नुकसानदेह चीजें हैं उसका इन्होंने कभी भी एडवर्टाइज नहीं किया, जिसकी वजह से इनकी जो क्रेडिबिलिटी या विश्वसनीयता है सचिन तेंदुलकर की वो बहुत ज्यादा है। तो सेलिब्रिटी अगर आप हैं तो आपकी पब्लिक लाइफ में Ethics किस तरह की होनी चाहिए ये हमें बताते हैं, ये एग्जाम्पल हमको समझा रहा है। इसके बाद पब्लिक ऑफिसर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, यानी कि अगर आप एक सार्वजनिक अधिकारी हैं, किसी भी तरह के आप अधिकारी हो सकते हैं, IAS अधिकारी है, IPS अधिकारी है, तो ऐसे में आपकी क्या क्या जिम्मेदारियां बनती हैं, यानी कि आपके जीवन में Ethics का क्या योगदान है। देखिए पहली बात है कि आप पब्लिक इंटरेस्ट को पहले रखेंगे और प्राइवेट इंटरेस्ट को बाद में रखेंगे। पब्लिक इंटरेस्ट को पहले रखने से क्या मतलब है कि आपको जनता का काम करने के लिए बैठा गया है, तो आप यही ध्यान रखेंगे कि आपको जनता का काम करना है, ना कि खुद का फायदा करना है। और देखिए इसका जब विपरीत होने लगता है तो वहीं से भ्रष्टाचार जन्म देता है, यानी कि जब लोग अपना जो प्राइवेट इंटरेस्ट है इसको जब वरीयता देने लगते हैं तो यहीं से जो भ्रष्टाचार है वो जन्म लेता है। इसका एक एग्जाम्पल है इनसाइडर ट्रेडिंग। इनसाइडर ट्रेडिंग क्या होता है? देखिए क्या है, मान लीजिए आपकी एक कंपनी है या आप एक बड़ी सी कंपनी में एक बड़े पद पर काम कर रहे हैं, आपको पता है कि किसी कारण से आपकी कंपनी के जो शेयर हैं आने वाले 3 महीने या 4 महीने में या 15 दिन में महंगे होने वाले हैं, यानी शेयर के दाम बढ़ने वाले हैं। आप क्या करते हैं, अपने रिश्तेदारों को पहले से ही शेयर खरीदवा देते हैं और जब लाभ होता है तो उस लाभ का, कह लीजिए जो कंपनी को लाभ होता है उसका एक बड़ा हिस्सा आपके रिश्तेदारों तक भी पहुंचता है। इसका कारण क्या है, आपने इनसाइडर ट्रेडिंग की, यानी कि जो कंपनी की इंफॉर्मेशन थी उसको अपने रिश्तेदारों तक दे दिया। तो ये चीज नहीं होना चाहिए, यानी कि आपको प्राइवेट इंटरेस्ट को वरीयता नहीं देना है, बल्कि आपको पब्लिक इंटरेस्ट को वरीयता देना है। इसके बाद आती है देखिए दूसरी चीज, कस्टडी ऑफ पब्लिक फंड्स। अब देखिए क्या है, आप जब एक सार्वजनिक पद पे होते हैं तो आपके पास कई बार तो बहुत बड़े फंड होते हैं, यानी कि बहुत बड़ी राशि होती है जिसकी आपको देखरेख करना होती है, जिसको आपको खर्च करना होता है, और ऐसे में ही भ्रष्टाचार भी जन्म लेता है, इसका मिसयूज होता है। इसका एक सिंपल एग्जाम्पल है, कई बार क्या होता है, मान लीजिए आपका कुछ पैसा है जिसे रिफंड किया जाना है, कंपनीज क्या करती हैं या इस तरह की जो संस्थाएं हैं वो क्या करती हैं, आपके पैसे को रिफंड करने में कुछ टाइम लगा देती हैं, 2 महीने, 3 महीने, 1 साल, और इस बीच में ये जो पैसा है इससे वो या तो बिजनेस कर लेती हैं या बैंक में जमा करके उसका उससे ब्याज ले लेती हैं बैंक से, और इस तरह से लाभ कमा लेती हैं। तो ये क्या है कि आप जो पब्लिक फंड इनको दिए गए थे उसका इन्होंने मिसयूज किया। इसके बाद तीसरी चीज आती है देखिए रेगुलेटरी कॉम्प्लियंस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए इंपॉर्टेंट क्यों है, आप एक सिविल सर्वेंट हैं, मान लीजिए आपको एक जो कंपनी है उसका निरीक्षण करने का दायित्व दिया गया है, आप कंपनी में जाते हैं, निरीक्षण करते हैं और कुछ आप भ्रष्टाचार वगैरह में संलिप्त हैं, इसलिए जो आप कंपनी है उसको बिना ऑडिट किए सही करार दे देते हैं कि कंपनी के सभी काम जो है सही से चल रहे हैं। लेकिन बाद में कंपनी में एक बड़ी दुर्घटना हो जाती है, काफी लोग जख्मी हो जाते हैं, लोगों को नुकसान हो जाता है। ये सब क्यों हुआ? क्योंकि एक व्यक्ति जिसको रेगुलेशन का काम दिया गया था, जो कि एक पब्लिक ऑफिसर था, उसने अपना काम सही से नहीं किया। इसका एक देखिए बहुत अच्छा एग्जाम्पल है और इसके ऊपर एक मूवी भी बनी है, आप देख सकते हैं। भोपाल में कंपनी थी यूनियन कार्बाइड, इसमें ठीक इस तरह की गतिविधियां हुई, बहुत बड़ी दुर्घटना थी ये। और इसके पीछे का कारण क्या था कि मल्टीपल लोग जिनको यही रेगुलेशन का काम दिया गया था, जिनको निगरानी करना थी, उन्होंने अपना काम ठीक से नहीं किया। अगर उन्होंने अपना काम ठीक से किया होता तो इस तरह की दुर्घटना नहीं होती। इसी तरह से अगर आप देखिए रेलवे दुर्घटनाओं को देखें तो अधिकतर बार आप यही पाएंगे कि जब रेलवे दुर्घटना होती है तो उसमें से अधिकतर दुर्घटनाएं इसीलिए होती हैं क्योंकि लोगों ने अपना जो काम है उसको ठीक से नहीं किया, कई सारे लोगों ने लापरवाही बरती। इसके बाद देखिए आता है रेगुलेटर, यानी कि जो रेगुलेटर है इसके Ethics किस तरह की होती है, इसके लिए नैतिकता किस तरह से होती है। तो पहली बात है, देखिए रेगुलेटर को क्या कहते हैं, नियामक। नियामक का मतलब है जैसे आपका सेबी हो गया, आरबीआई हो गया, ये सब आपके नियामक है। तो नियामक क्या करता है, नाम से ही पता चल रहा है, नियम कानून वगैरह बनाता है, नियमन करता है, रेगुलेशन करता है। तो जो रेगुलेटर है, पहली बात तो है जब ये रेगुलेशन बना रहा है, यानी कि जब ये नियम वगैरह बना रहा है, तो इसमें कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए। डिस्क्रिमिनेशन मतलब क्या है कि भेदभाव नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि एक संस्था को आपने लाभ पहुंचा दिया, एक कंपनी को आपने नुकसान पहुंचा दिया, और इसकी वजह से क्या है, एक कंपनी बंद पड़ गई और एक कंपनी ने बहुत ज्यादा पैसा कमा लिया। और ये देखिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट भी है, क्योंकि जो रेगुलेटर है इनकी भूमिका के ऊपर समय समय पे क्वेश्चन उठते रहते हैं कि रेगुलेटर जो है अपना काम सही से कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। तो ऐसे में जो इनका काम है वो नॉन डिस्क्रिमिनेटरी होना चाहिए। इसके साथ ही देखिए ये इक्विटेबल होना चाहिए। इक्विटेबल मतलब मान लीजिए कि आप जहां पर काम करते हैं, जहां पर आपकी रेगुलेटरी बॉडी है, आप एक नियामक संस्था में मान लीजिए अध्यक्ष हैं, आपको एक निर्णय लेना है। पास में एक तालाब है या बड़ी सी झील है जिसमें लंबे समय से जो मछुआरे हैं वो मछली पकड़ते हैं, लेकिन अब जो झील है इसकी जैव विविधता खतरे में आ गई है। तो ऐसे में जो सामाजिक संगठन है, जो पर्यावरण से जुड़े हुए संगठन है, वो लगातार आवाज उठा रहे हैं कि ये जो मत्स्य पालन का काम है, ये जो मछलियों को पकड़ने का काम है, जिसे हम लोग फिशरीज कहते हैं, इस काम को पूरी तरह से बंद किया जाए। अब आपको एक मध्यम मार्ग अपनाना होगा, यानी कि आपको ना आप ये करेंगे कि पूरी तरह से काम को बंद करवा दें जिससे कि लोग बेरोजगार हो जाएं, और ना ही आप ये करेंगे कि जैसा हो रहा है वैसा चलता रहे, बल्कि आप एक मध्यम मार्ग निकालेंगे, यानी कि कुछ समय के लिए शायद आप जैसा था वैसा चलता रहने दें, कुछ प्रतिबंध लगा दें, और इसके बाद आगे जो पर्यावरण वैज्ञानिक होते हैं उनके साथ आप विचार करें कि किस तरह से इन चीजों को एक सही रास्ते पे लाया जा सकता है, और उसके बाद आप एक निर्णय लेंगे, एक पॉलिसी बनाएंगे, यानी कि इक्विटेबल होगी आपकी पॉलिसी। इसके बाद आता है एग्जीक्यूशन ऑफ रेगुलेशन। देखिए आपने नियम तो बना दिया, लेकिन इसको आपको एग्जीक्यूट भी करना होगा, यानी इसको लागू भी करना होगा। तो जो लागू करना है वो भी सही से होना चाहिए। जैसे कि सैंड माइनिंग हो रही है, हम लोग जानते हैं भारत में जगह जगह पे जो सैंड माइनिंग है ये बहुत ही इलीगल तरह से होती रहती है, तो आप इसको इफेक्टिवली रोकें। ऐसा नहीं है कि आपने नियम बना दिया कि सैंड माइनिंग नहीं होगी और इसी से सारा काम हो जाएगा, ऐसा नहीं है। आपको इफेक्टिवली इसको रोकना भी होगा। जैसे कि गंगा को, जो गंगा क्लीन मिशन है वो सही से काम क्यों नहीं कर पाता है, क्योंकि जो फैक्ट्रीज हैं उनके द्वारा अभी भी जो अपशिष्ट पदार्थ है वो नदी में बहाए जा रहे हैं, और जो रेगुलेटरी बॉडीज है हमारी वो अपना काम सही से नहीं कर पा रही है। इसके साथ ही अगला आता है कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट। देखिए कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का मतलब क्या होता है, वही बात फिर से आ जाती है कि कई बार आपका जो हित है आप उसको वरीयता दे देते हैं और जो दूसरा आपकी जो ऑर्गेनाइजेशन का हित है या फिर जो आप कह लीजिए समाज का हित है उसको आप पीछे छोड़ देते हैं। इसको कहते हैं कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट, यानी कि जो हित है उसमें टकराव हो रहा है। किन हितों में टकराव हो रहा है? निजी हित और सार्वजनिक हित के बीच में टकराव हो रहा है। इसके बाद आता है रेगुलेटरी ओवररीच। देखिए रेगुलेटरी ओवररीच क्या है? ठीक है, आप नियामक हैं, आपको नियम बनाने के लिए स्वतंत्रता है, लेकिन आपके नियम ऐसे ना हो कि आप हर बात में एक ऑर्गेनाइजेशन को परेशान कर रहे हैं, यानी कि जो भी काम ऑर्गेनाइजेशन कर रही है उसको लेकर के आप कठिन नियम बना रहे हैं, तो इसको कहते हैं रेगुलेटरी ओवररीच। जैसे कि आपने शब्द सुना होगा ज्यूडिशियल ओवररीच, यानी कि न्यायिक अतिसक्रियता। तो इसमें कहा जाता है कि जब न्यायपालिका जो है कार्यपालिका और विधायिका का काम करने लग जाती है तो इसको कहते हैं न्यायिक अतिसक्रियता। उसी तरह से रेगुलेटरी ओवररीच क्या है कि जब एक रेगुलेटरी बॉडी सभी कामों को अपने हाथ में ले लेती है, जिसकी वजह से और जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनके लिए काम करना कठिन हो जाता है, नियम कानून बहुत जटिल हो जाते हैं, तो ये आपकी रेगुलेटरी ओवररीच होती है। इसके बाद देखिए आती है कॉमन मैन, यानी कि जो कॉमन मैन है उसकी पब्लिक लाइफ में Ethics किस तरह से होती है। तो पहली बात तो है कि आप जो दूसरों की हेल्थ है उसका भी ध्यान रखेंगे। मान लीजिए एक व्यक्ति को लगता है कि वो कोविड-19 से संक्रमित है, लेकिन इसके बाद भी वो अपनी जांच नहीं कराता है, और ना सिर्फ वो अपनी जांच नहीं कराता है बल्कि वो जो आसपास का कह लीजिए वातावरण है वहां पर खुला हुआ घूम रहा है और जो संक्रमण है उसको लगातार बढ़ा रहा है। तो यानी कि ये व्यक्ति कैसा है कि ये जो दूसरों की हेल्थ के ऊपर प्रभाव होगा उसको नजरअंदाज कर रहा है, तो ये एथिकल व्यक्ति नहीं कहा जाएगा। वहीं पे एक दूसरा व्यक्ति जो तुरंत सतर्क हो जाता है कि मेरी वजह से किसी और को नुकसान ना पहुंचे, तो वो जो व्यक्ति है उसको एथिकल कहा जाएगा। इसी तरह से देखिए जो आपके एक्सपीरियंस है, यानी कि जैसे हम सभी कभी म्यूजिक सुनते हैं या इस पार्टीज करते हैं तो इस तरह की एक्टिविटीज करते हैं, तो जो एक एथिकल व्यक्ति है वो हमेशा याद रखता है कि जो मेरी एक्टिविटीज है उसकी वजह से किसी अन्य को परेशानी ना हो। जैसे कि आप एक सोसाइटी में रहते हैं जहां पे वृद्ध लोग भी रहते हैं, तो हो सकता है उनको 10 बजे के बाद या 9 बजे के बाद तेज जो आपकी जो म्यूजिक है, जो लाउड म्यूजिक है, उससे परेशानी हो। तो अगर आप एक एथिकल व्यक्ति हैं तो आप हमेशा इस चीज का ध्यान रखेंगे और आप जो लाउड म्यूजिक है उसको नहीं बजाएंगे, आप जो म्यूजिक है उसको थोड़ा सा वॉल्यूम को डाउन रखेंगे। तो ये इस तरह से आपका जो एक कॉमन मैन है, जो एक आम आदमी है, उसकी जो पब्लिक लाइफ होती है उसमें Ethics किस तरह से दिखाई देती है, इस चीज को हम लोगों ने देखा।